तो अगला डेरिवेशन है वो है variation of pressure in fluids under constant acceleration. तो सोचो इसमें एक फ्लू एक फ्लूइड है, ठीक है, ये वाला फ्लूइड जो है ना वो कांस्टेंट एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा है। कितना एक्सेलरेशन से? सपोज सपोज ए एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो हमें सॉल्व करना है कि प्रेशर का वेरिएशन कितना है। तो हमने सोचो सपोज हमने एक एरिया कंसीडर किया इस पॉइंट पे, ठीक है, इस पॉइंट का नाम हमने दे दिया ए, और एक एरिया इधर कंसीडर किया जिसका नाम हमने दे दिया बी, ठीक है। तो इसमें जो देखो जो प्रेशर एक्ट होगा होगा इस डायरेक्शन पे एक्ट होगा, और इसका जो प्रेशर एक्ट होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है, ठीक है। तो देखो इस ये पूरा अगर हम इस एरिया को जोड़ देंगे तो एक सिलेंडर कंसीडर होगा। क्या कंसीडर होगा सोचो, एक सिलेंडर कंसीडर होगा, ठीक है। क्या कंसीडर होगा इसमें, एक सिलेंडर कंसीडर होगा। तो जैसे भी ए ए एक्सेलरेशन से जा रहा है तो हमें अगर प्रेशर डिफरेंस सॉल्व करना है तो अगर किसका प्रेशर ज़्यादा होगा, बी का प्रेशर है या ए का प्रेशर ज़्यादा होगा? डेफिनेटली इसमें बी का प्रेशर ज़्यादा है, क्योंकि ए का ऊपर कम मास है और बी का ऊपर ज़्यादा मास है। तो जो प्रेशर होगा, तो प्रेशर को सॉल्व करने के लिए हमें पता है कि भाई जो फोर्स होता है that means F B minus F A equals to होगा कितना, मास इंटू एक्सेलरेशन होगा, ठीक है। लेकिन तो कितना फोर्स एक्ट हो रहा है, देखो इस इस ये जो कंटेनर है ना, ये छोटा सा हमने सिलेंडर ड्रॉ किया तो देखो कितना फोर्स एक्ट हो रहा है। तो देखो इसमें तो एक डाउनवर्ड डायरेक्शन पे फोर्स एक्ट हो रहा है, बी के बी की तरफ एक फोर्स एक्ट हो रहा है वो है एफ बी, और ए की दिशा में एक फोर्स एक्ट हो रहा है वो है एफ ए, और दूसरा फोर्स भी तो है ना, एम जी तो है, ठीक है। ये जो ये जो सिलेंडर हमने फॉर्म किया इसका तो मास है, तो ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट होगा कौन सा डायरेक्शन पे, डाउनवर्ड डायरेक्शन पे फोर्स होगा। तो जो नेट फोर्स होगा F B minus F A minus M G equals to कितना होगा, एम ए होगा। तो एफ बी कितना होगा, प्रेशर, ठीक है, P B into A, pressure into area, तो इसका एरिया हमने ले लिया वो कितना है ए, और होगा पी बी इंटू ए। तो देखो अगर ए का प्रेशर, ए पॉइंट का प्रेशर अगर ए होता है तो इसका प्रेशर, सॉरी एक पॉइंट का अगर एरिया ए होता है तो इस पॉइंट का भी एरिया कितना होगा, ए ही होगा, माइनस कितना होगा एम जी इक्वल्स टू कितना होगा एम ए। तो इसका मतलब पी बी, ठीक है, माइनस पी ए, उसके साथ लिखेंगे क्या हम, A equals to M into होगा जी प्लस ए होगा। तो इसका मतलब P B minus P A into A, और हमें एम पता है, एम तो पता नहीं, एम कितना होता है, हमें पता है डेंसिटी होता है मास बाई यूनिट वॉल्यूम, तो जो वॉल्यूम है वो कितना होगा, देखो इसका अगर हाइट कंसिडर करेंगे हम एच, तो वॉल्यूम होगा कितना, एरिया इंटू हाइट।
इक्वल्स टू रो, इसका मतलब एम होगा rho into A into H होगा, ठीक है। तो ए हो जाएगा rho into A into H into को कितना होगा, जी प्लस ए होगा। तो ए वाला ए और ए वाला ए कैंसिल हो गया, तो इसका मतलब P B minus P A जितना प्रेशर का डिफरेंस हुआ वो हुआ रो, ठीक है, G plus A into H. अगर एक्सेलरेशन जीरो होता है तो सिर्फ ए हो जाएगा रो जी एच हो जाएगा, ठीक है, ओके।